हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए जी, बात करेंगे चाची 420 के बारे में। जी हाँ, हमारी Chunt Chalak Chalu Chachi। और आप लोगों ने इनका व्लॉग देखा होगा, कल व्लॉग आया था कुकिंग का। और अब तो इन्होंने कुकिंग वाला चैनल छोड़ के कुकिंग इस वाले में ही शुरू कर दी। और क्या बना रही थी हमारी आंटी जी? बना रही थी मोदक। <laughs> लेकिन हमारी जो क्या कहते हैं शेफ आंटी हैं, वो मोदक बनाते बनाते भूल गई शायद, और उन्होंने <laughs> उन्होंने बना दिया मोदक की जगह मोमोज या गुजिया, कुछ भी बोलो। भाई हमारी साइड तो वैसे ही शेप जो है वो गुजिया की होती है। अ, गुजिया मैक्सिमम होली वगैरह पे या दिवाली पे त्योहारों पे बनाई जाती है और वो मैदे से बनती है। बट <laughs> तो मतलब मोदक, मोदक की शेप ही बदल डाली आंटी ने। <laughs> मैंने फर्स्ट टाइम, मुझे इतनी हंसी आई है चाची के ब्लॉग में, बहुत हंसी हूँ मैं उसके मोदक की शेप देख के। <laughs> यार मोदक का मतलब क्या ही बोलूं मैं, नाम ही बदल दिया। इसका बस चलता तो ये मोदक का नामकरण भी कर ही देती और कर ही दिया है, कहा डम्पलिंग बना लेना, ऐसे बोल रही थी, मोदक नहीं बनेंगे तो मोदक की डम्पलिंग बना लेना। भाई मोदक मोदक है, मोदक बनाना हर किसी के बस की बात नहीं होती, ठीक है। और हमारे गणेश भगवान जी को तो मोदक बहुत पसंद है। <laughs> तो वही चाची 420 ने चलो खैर कोशिश अच्छी की, ट्राई अच्छा किया, लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाई, वो बात अलग है। अ, और चलिए जी, वो नहीं बने तब तो चाची बोल रही थी सच बताना चाहिए, सच बताना चाहिए, झूठ नहीं बताना चाहिए। लेकिन अगर वो रेस-, वो अच्छी बन जाती, मोदक अच्छे बन जाते, चाची सक्सेस हो जाती उस काम में, तो चाची अपना गुणगान बहुत करती। <laughs> बहुत गुणगान करती कि मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया, बन गया, इतना अच्छा बना, ये किया वो किया। देखो अगर हम फर्स्ट टाइम कोई भी चीज़, इसको बोलते हैं ना ओवर कॉन्फिडेंस बोलते हैं इसको। चाची को था कि मैं तो बना ही लूँगी, मैं तो बना ही लूँगी, मुझसे तो हो ही जाएगा। देखो पता क्या है ना, चाहे नाखून का बहाना लगा लो चाहे कुछ भी लगा लो, लेकिन रियलिटी यही है कि तुमसे वो बने नहीं, ठीक है। और अगर बन जाते तो चाची कहलाती मास्टर शेफ। चाची बोलती मैंने फर्स्ट टाइम में बनाया। चाची को ओवर कॉन्फिडेंस था कि मैं तो बना ही लूँगी, कुछ भी हो जाए मैं तो बना ही लूँगी। और ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में चाची को मिल गई मात और करारा जवाब मिल गया, वो नहीं बनी। और जो डम्पलिंग भी बनाई है ना, जब जो डम्पलिंग की शेप दी है, वो डम्पलिंग की शेप भी नहीं है सही से, वो भी अच्छी नहीं लग रही देखने में। एक होता है कि थोड़ा कुछ अच्छा लगे है ना, तो वो भी इससे बेटर तो ये हो जाता कि आप वही पतली पतली सी वो बना के लोई दबा के उसमें भर देते और उसको गोल कर देते। मेरे किस्म से मतलब बड़ा वड़ा टाइप में अगर आप उसको बना के स्टीम कर देते वो ज़्यादा अच्छे लगते। जो आपने डम्पलिंग की शेप की थी उससे ज़्यादा अच्छे वो लगते। ठीक है, रोल कर देते, मतलब एक अंडे, सॉरी अंडे से तो मैं कहाँ ही कंपेयर कर रही हूँ, बट एक गोले की तरह रिपेयर कर देते आप, रिपेयर नहीं <laughs> सॉरी यार, गोले की तरह उसको बना देते और फिर उसको स्टीम कर लेते तो शायद वो ज़्यादा अच्छा लगता आपके वो लंबे लंबे और फ्लैट डम्पलिंग देख के उनसे ज़्यादा बेटर लगता वो। और एक बात आप लोगों ने नोटिस की कि चाची 420 को इस चीज़ का बहुत दुख हुआ कि उनसे उनके नाखूनों की वजह से मोदक नहीं बने। ठीक है, उनके नाखूनों की वजह से मोदक नहीं बने, इस चीज़ का उनको बहुत दुख हुआ, वो हर्ट हुई इस चीज़ को लेकर के। आ, उनकी शक्ल पे दिख रहा था कि यार मैं बनाने तो जा रही थी लेकिन बने नहीं मुझसे, है ना। तो लेकिन एक बात देखी कि भाई चाची 420 नेल्स की वजह से नमाज नहीं पढ़ती है ना, उस चीज़ का चाची 420 को कोई वो नहीं होता, कोई मलाल नहीं है। नाखूनों की वजह से नमाज नहीं पढ़ पाती, कोई मलाल नहीं है। पीछे आप लोगों ने वीडियो में सुना भी होगा, एक टाइम ऐसा भी आया था वीडियो में अजान हो रही थी पीछे, लेकिन चाची का कोई वो नहीं, कोई रिएक्शन नहीं, कोई कुछ नहीं। सोचती होंगी कि सामने वाले को सुनाई ही नहीं देगा, वो सुनाई दे रही थी अजान, तो थोड़ा उसी की वो कर लेती, थोड़ी देर के लिए चुप हो जाती या काट देती व्लॉग, लेकिन नहीं, चाची के तो चाची तो चाची है। <laughs> ठीक है, तो भाई इसको बोलते हैं ओवर कॉन्फिडेंस में आगे चाची ने किया अपना क्या चौपट। <laughs> ठीक है, और देखो कोई भी नई चीज़ जब हमें बनानी नहीं आती ना, तो हम क्या करते हैं, उस चीज़ को थोड़ा बनाते, थोड़ा बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन चाची का ओवर कॉन्फिडेंस देखो, किलो गुड़, पौना किलो गुड़ जो है वो चाची ने उसमें डाला, किलो नारियल या बड़े किलो से तो ज़्यादा ही था वो नारियल यार, बड़े नारियल थे और जितने बताए थे आंटी ने तीन साढ़े तीन नारियल, तो वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में था। आप लोगों ने देखा होगा कि चाची के बनाने के बाद भी वो जो मिश्रण था वो कितना सारा बच गया था, जो फीलिंग थी, स्टफिंग थी अंदर की, कितनी ज़्यादा वो बच गई थी। ठीक है, तो आंटी जी इतना भी ओवर कॉन्फिडेंस में आने की ज़रूरत नहीं थी, थोड़ा सामान तैयार कर लेते, ट्राई करते पहले, जब वो अच्छे से बनाने आ जाते आपको ना, उसके बाद आप ज़्यादा तैयार करते। लेकिन आपको था कि मैं तो बना लूँगी, क्यों? क्योंकि मैं तो मास्टर शेफ हूँ, तो मैं बना लूँगी तो फिर मैं दूसरों को भी बांटूंगी, क्यों? क्योंकि मुझे दूसरों से तारीफ भी सुननी है अपनी <laughs> है ना। तो वैसे तो आप खुद और आपका बेटा खुद ही बहुत तारीफ कर लेते हो अपनी, लेकिन फिर भी आपको था कि मैं दूसरों को भी दूंगी तो वो भी बोलेंगे कि नहीं अच्छा बना है। तो आपने उस चक्कर में ना घाई कर दी और जल्दबाजी में सामान भी ज़्यादा रेडी कर दिया, आटा ज़्यादा गूंथ लिया। आपको पूरा वो था कि लो आटा आपने गूंद लिया, आपको क्या इतना यकीन था कि आप बना ही लोगे? ओवर कॉन्फिडेंस है ना, ओवर कॉन्फिडेंस वाला बंदा जो है हमेशा मात खाता है। इसके साथ ही एक और चीज़ आप लोगों ने नोटिस की होगी, जाहिर सी बात है अब मोदक नहीं बने तो किस वजह से नहीं बने? नाखूनों की वजह से। इतने लंबे लंबे नाखून लेके कोई खाना कैसे बना सकता है, समझ नहीं आया। और बना भी रहा है तो खा कैसे लेगा उसको, ठीक है, क्योंकि भले ही कितने भी नाखून को साफ रख लो, कितना भी कुछ भी कर लो, अम, लेकिन आप लोगों को पता ही है कि भाई <laughs> नाखूनों से क्या-क्या होता है क्या नहीं होता, ठीक है। इतनी गंदगी बैठी ही रहती है, चाहे जितना मर्जी आप उनको क्लीन करो, कुछ ना कुछ तो रहता है। और फिर वो पता है क्या है, अजीब लगता है, गंदा लगता है वो चीज़ देखने में, कितने बड़े-बड़े नाखूनों के साथ वो कर रही है। एक भी मेरे को किसी भी ऐसे शेफ़ का बता दो आप लोग कि भाई जिसके नाखून, शेफ़ क्या यार, घर की औरतें भी बता दो कि इतने लंबे नाखून रख के क्या कोई कभी रसोई करती है, कभी कोई खाना बनाती है? कभी भी नहीं। हाँ, एक हाथ के ज़रूर रख सकती है, उल्टे हाथ के होते हैं, मैक्सिमम लेडीज़ के होते हैं उल्टे हाथ के, मेरे भी हैं थोड़े बहुत, ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत हैं, बट इतने बड़े नहीं। और दोनों हाथ के कम से कम एक हाथ तो खाली छोड़ देना चाहिए, ठीक है। आपको अगर नेल्स का शौक़ है आप एक हाथ पे करवा लो, ताकि आपका जो राइट हैंड है जिससे आपको सारे काम, और नाखूनों से दिक्कत होती है, ये जो खासकर ये लगाए होते हैं ना एक्सटेंशन जो करवाई होती हैं नेल्स की, बहुत दिक्कत देती है। नीचे से कुछ सामान भी उठाना है, ज़मीन पे कुछ गिर गया है, कोई सिक्का गिर गया, कोई ऐसा सामान गिर गया, वो आप उठा नहीं पाते हो, दिक्कत होती है उठाते हुए। और भी बहुत सारे तरीके की दिक्कतें होती है बड़े-बड़े नेल्स के साथ। बट खैर चाची 420 को अच्छा लगता होगा भाई, लेकिन मेरा मानना यह है कि एक हाथ के रखो, एक हाथ के नहीं रखने चाहिए, क्योंकि राइट हैंड से खाना बनाना है, सारे काम राइट हैंड से होते हैं, और खाना बनाते वक्त इतने बड़े नाखून अच्छे नहीं लगते, सीधी सी बात है, नहीं अच्छे लगते हैं।
मुझे नहीं लगते बहुत सारी ऐसी औरतें होंगी जिनको नहीं लगते होंगे, ठीक है, कुछ गिनी चुनी ऐसी हो सकती है जिनको अच्छे लगते होंगे, बट इतना तो है, ये तो डेफिनेटली है कि भाई काम करने में दिक्कत होती है, जो कि चाची 420 को देख के भी पता चल गया भाई मोदक का क्या ही बना दिया चाची ने, मोदक क्या कहते हैं उसको, मोदक <laughs> मोदक का पोस्टमार्टम कर दिया चाची 420 ने। बट खैर जाने दीजिए, चलिए जी, फर्स्ट टाइम था उनका, ट्राई की, अच्छा लगा। नेक्स्ट टाइम I hope कि नाखून अपने हटा के फिर वो दोबारा बनाने की कोशिश करें उस चीज़ को, तो शायद वो बेटर बन जाए। और चलिए जी ठीक है, फिर आज की वीडियो में इतना ही। आप सबको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोग चाहते हो कि मैं आपके कमेंट्स अपनी वीडियो में पढ़ूं तो अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिएगा और साथ में लिखिएगा भी कि हम चाहते हैं आप हमारा ये कमेंट पढ़ो, ताकि मैं आप लोगों के कमेंट्स अपनी वीडियो में पढ़ सकूं। ठीक है, तो चलिए जी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।